एक तरफ दिल्ली में दिल की दूरी जो है उसे दूर करने के लिए बातें की जा रही हैं और दूसरी ओर अगर बात करें तो जम्मू कश्मीर में लगातार पड़ोसी मुल्क की ओर से आतंकी हमले किए जा रहे हैं। जम्मू कश्मीर में हाई सिक्योरिटी होने के बाद भी जो है कल एयरफोर्स पर ड्रोन के द्वारा जो है देश में पहली बार हमला किया गया। और उसके बाद अगर बात करूं आज की, आज सुबह एक बार फिर से जो है ड्रोन बरामद किया गया है। ड्रोन दिखने के बाद जो है हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने उसके ऊपर गोलियां बरसानी शुरू कर दी, लेकिन निशाना जो है वो चूक गया और वो ड्रोन जो है उस एरिया से आगे पास हो गया। लेकिन एक बार फिर से आज सुबह यानी कि सोमवार सुबह एक ड्रोन देखा गया है। तो पूरी वारदात मैं आपको बता दूं कि आप जानते ही हैं कल हाई सिक्योरिटी होने के बावजूद भी जम्मू के एयरफोर्स में आतंकी हमला किया गया। और एक आज सुबह फिर जम्मू में सोमवार तड़के कालू चक में 68 सेना ब्रिगेड के संतरी ने एक ड्रोन देखा। ड्रोन देखने के बाद जो है उसके ऊपर गोलियां बरसाई गई। ड्रोन को निशाना बनाते हुए फायरिंग जो है वो भी की गई, लेकिन लक्ष्य जो है वो चूक गया। सेना ने इलाके को बिल्कुल घेर कर अब तलाशी अभियान जो है वो शुरू कर दिया है, लेकिन अभी तक कोई भी बरामदगी जो है वो नहीं हुई है, यानी कि वो ड्रोन जो है अभी तक बरामद नहीं किया गया है। लेकिन कल दो ड्रोन हमले होने के बाद देश में पहली बार जो है ड्रोन के द्वारा जो है हमला किया गया जम्मू के एयरफोर्स में। और उसके बाद से ही जो है पूरे एरिया को काफ़ी ज़्यादा अलर्टनेस जो है वहाँ कर दी है। सिक्योरिटी फोर्सेस जो है वहाँ पर लगा दी गई हैं, कमांडो की जो और सिक्योरिटी फोर्सेस है वो भी बुला ली गई हैं। वहाँ हमारी जम्मू कश्मीर पुलिस भी मौजूद है, आर्मी भी मौजूद है और कमांडो जो है वो भी वहाँ मौजूद है। और लगातार हर एक आने जाने वाले व्यक्ति की जो है वो चेकिंग की जा रही है। ज़्यादा रास्तों से यानी कि ज़्यादा द्वार जो है वो वहाँ नहीं खोले गए हैं, एक ही जगह से व्यक्ति आ जा रहे हैं और उनकी चेकिंग जो है प्रॉपरली हो रही है, चाहे उनकी खुद की चेकिंग की जा रही हो मशीन द्वारा या उनके सामान की चेकिंग जो है वो की जा रही है। और आज सुबह फिर कालूचक में जो है एक ड्रोन बरामद किया गया है, जो अभी निशाना चूक गया फायरिंग करते हुए और अभी तक उसे बरामद जो है वो नहीं किया गया है। और लगातार जब से दिल्ली में जम्मू कश्मीर के लिए बैठक हुई है, जब से जम्मू कश्मीर के ऑल पार्टी मीटिंग हुई है, उसके बाद से पड़ोसी मुल्क की बौखलाहट सामने देखने को मिल रही है और लगातार जम्मू कश्मीर में कोई ना कोई आतंकी हमला करने का प्रयास जो है वो किया जा रहा है। आप जानते हैं कि कल वेव मॉल के बाहर से जो है वो दो संदिग्ध भी अरेस्ट किए गए हैं और काफ़ी ज़्यादा मात्रा में उनके पास जो है वो बारूद भी मिला है। और उसके बाद कल रा संडे रात को यानी कि 142 पे पौने दो के करीब जो है जम्मू के एयरफोर्स पे ड्रोन के द्वारा हमला भी किया गया, जिसके बाद अभी फॉरेंसिक टीम जो है वहाँ मौजूद है और लगभग कहा जा रहा है, अनुमान लगाया जा रहा है 42 से 48 आवर्स जो है वो पूरे इन्वेस्टिगेशन को लगते हैं कि आखिरकार कितने क्वांटिटी में जो है वो आईडी था। और ये कहा गया है कि टू केजीज़ जो सोर्सेज के द्वारा सूत्रों के हवाले से जो है वो खबर आई है कि टू केजीज़ जो है ईच वहाँ पर आईडी ब्लास्ट किया गया है ड्रोन के द्वारा। और अब सारी जगह जो है वो चेकिंग शुरू कर दी है। हर एक आने जाने वाले व्यक्ति की जो है वो चेकिंग की जा रही है। अगर मैं बात करूं तो इस समय पठानकोट एयरबेस पे भी जो है वो अलर्ट कर दिया गया है, अम्बाला में भी जो है वो अलर्ट कर दिया गया है और जितनी भी गाड़ियां आ रही हैं लखनपुर बॉर्डर से जम्मू में, और वहां पर सारी चेकिंग जो है वो की जा रही है। बिना चेकिंग के जो है किसी भी व्यक्ति को आना जाना नहीं दिया जा रहा है, यानी कि हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस जो हैं वो बिल्कुल अलर्ट हो चुकी हैं और अब पड़ोसी मुल्क की ओर से जो भी प्रयास किए जा रहे हैं इसे लगातार हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस जो है वो नाकाम करती आई है। और अब जो है सर्च ऑपरेशन फिर से चल रहा है कि एक और ड्रोन जो बरामद किया गया है उसे उसके लिए सर्च ऑपरेशन जो है वो चलाया जा रहा है और हर तरह से हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने एरिया को सील कर दिया है और इन्वेस्टिगेशन जो है अभी तक चल रही है कि कोई और संदिग्ध जो है वो यहाँ पर ना हो, इसकी आशंका जो है वो जताई जा रही है। लेकिन आप लोग भी घरों से बाहर जब निकले तो ध्यान दें कि कोई भी ऐसी अनयूजुअल सी चीज़ें आपके आसपास पड़ी हो तो उसे हाथ मत लगाएं और उसकी जानकारी जो है हमारे पुलिस को दे ताकि वो आगे इन्वेस्टिगेशन जो है वो पूरी कर सके। फिलहाल अभी की बड़ी अपडेट आ रही थी कि एक बार फिर से आज सुबह एक ड्रोन मिला है कल हादसे के बाद, तो अभी तक इन्वेस्टिगेशन जो है वो चल रही है। जैसे कोई अपडेट आएगी हम आप तक ज़रूर पहुंचाएंगे। आप ऐसी अपडेट्स के जुड़ रहे हैं बाहू एक्सप्रेस के साथ।